सीटेट का 2019 का फॉर्म भरते समय काफ़ी समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। तो बहुत सारे अभ्यर्थियों ने कहा कि सर इस पर एक वीडियो बना दीजिए ताकि हम सबको समस्याएं ना हो। तो मैंने आपके लिए सीटेट के फॉर्म भरने के लिए एक वीडियो बना दे रहा हूँ। एक डेमो फॉर्म भर के आपको मैं दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको फॉर्म भरते समय किसी प्रकार की समस्या ना हो, आप आसानी से फॉर्म भर लें। सबसे पहले आप C TET dot N I C dot in पर वेबसाइट पर गूगल पर जाके खोलेंगे, फिर वहाँ से आप आएगा अप्लाई CTET 2019, उस पर क्लिक करेंगे। फिर एक तरफ रजिस्ट्रेशन के लिए आएगा न्यू रजिस्ट्रेशन, एक तरफ ऑलरेडी रजिस्टर्ड। तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने खुल के आएगा। यह रजिस्ट्रेशन आपको चार चरणों में होगा। पहले जो पहला चरण आपका होगा वह होगा, पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा, फिर आप इमेज लोड करेंगे, फिर फी पेमेंट करेंगे। मैं आपको केवल दो स्टेप बताऊंगा, रजिस्ट्रेशन करना और एप्लीकेशन फॉर्म भरना, क्योंकि इसके बाद आप आगे कर लेंगे। तो दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में। तो फिर आगे देखिए इंट्रोडक्शन दिया गया है, आ, पहले इसको भी समझ लेते हैं साथ ही साथ, क्योंकि ये आपके काम का है। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पे फीस कैटेगरी की बात की गई। यदि आप पेपर फर्स्ट या सेकंड के लिए एक पेपर के लिए भरते हैं तो आपको सात सौ रुपया, यदि एस टी एस सी या आप आरक्षित कैटेगरी से आते हैं तो तीन सौ पचास रुपये है, और दोनों भरते हैं छः सौ रुपये, और अगर जनरल ओबीसी आप दोनों फॉर्म भरते हैं तो बारह सौ रुपये, जबकि सात दूनी चौदह सौ होता है, लेकिन दोनों फॉर्म भरने पे आपको बारह सौ रुपये होगा और सेंटर एक मिलेगा। तो अगर आप बीटीसी के अभ्यर्थी हैं या बीएड के अभ्यर्थी हैं तो आप दोनों भरिएगा, क्योंकि इसी समय आपकी तैयारी हो रही हो, एक ही सेंटर पे होगा, तो कहीं ना कहीं अगर एक आध जगह आपका गलती भी होती है तो हो सकता है फर्स्ट पेपर आपके लिए महत्वपूर्ण हो, किसी के लिए सेकंड पेपर महत्वपूर्ण हो, किसी के लिए दोनों महत्वपूर्ण हो। इससे अच्छा आप दोनों दे लीजिएगा, वैसे आपकी इच्छा, आप स्वतंत्र हैं। मैं अपने स्वविवेक से बताया कि आप दोनों देंगे तो आपके लिए बेहतर होगा, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर, ये दोनों का सेंटर आपको एक ही जगह मिलना है। तो फिर आगे बढ़ते हैं हम इसी क्रम में। तो फिर ये, ये आप पढ़ लीजिएगा पूरा कैसे एग्जाम देना, फिर यहाँ पे आप क्लिक करना है, फिर प्रोसेस करना है, प्रोसीड करेंगे तो आगे देखिए न्यू विंडोज खुलकर हमारे सामने आएगा। तो फिर न्यू विंडोज में अब ये है, अब फॉर्म कैसे फिलअप करना है। देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करना है, तो फॉर्म फिलअप करने के लिए विंडोज आपके सामने खुलकर आएगा। इसको अगर हम थोड़ा सा जूम कर देते हैं तो आप देखिए यहाँ पे आपको कैंडिडेट का नाम लिखना है, यहाँ नाम लिखेंगे, फिर मदर नेम, फिर आइडेंटिटी टाइप, आप डॉक्यूमेंट कौन सा यूज कर रहे हैं, आप अपना passport, voter ID, ration card जो भी आप यूज कर रहे हैं वहाँ पे ये क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद इस पेज पे आते हैं, इधर उसी पेज पे राइट साइड, तो आपको यहाँ मिलता है फादर नेम, अपनी डीओबी डालेंगे, date of birth, month, year, यहाँ जेंडर सेलेक्ट करेंगे। फिर आगे आते हैं, आप अपना एड्रेस ला लेंगे, फिर लोकलिटी ऑप्शनल है कोई तो डालेंगे, ऑप्शनल कोई ज़रूरी नहीं है। विलेज टाउन, अब अपना स्टेट चूज करेंगे, अगर उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश, बिहार है बिहार, राजस्थान है राजस्थान, झारखंड, जो भी स्टेट होगा आप वो चूज करेंगे। फिर डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे देखिए डिस्ट्रिक्ट चूज करना है आपको, फिर पिन कोड आपको, ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर आपको डालना है। फिर उसके बाद ये चीज़ अपने डालने के बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। फिर आएगा पासवर्ड। देखिए जो पासवर्ड बनाते समय बहुत सारी समस्या उत्पन्न होती है, तो पासवर्ड बनाते समय देखिए पासवर्ड आपका होना चाहिए आठ से तेरह अक्षर का। इसमें आप पहला कैपिटल लेटर करिएगा, उसके बाद स्मॉल लेटर, उसके बाद आपकी सिंबल का प्रयोग करिएगा, जैसे हैश का, स्टार का, एट द रेट का। फिर कोई नंबर ले लीजिएगा, जैसे पाँच चार तीन दो एक, सात आठ नौ, एक दो तीन, एक दो तीन, जो भी आपको समझ में आए कुछ नंबर है, एक नंबर भी यूज कर सकते हैं, वह आठ से कम नहीं होना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पहले पासवर्ड आप फर्स्ट डालेंगे, फिर आप सेकंड बार डालेंगे, कंफर्म कर देंगे पासवर्ड। फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन, फिर आप सिक्योरिटी क्वेश्चन के लिए देखिए क्या क्या चीज़ें आती हैं। आपने क्लिक किया तो जैसे आपके सामने आएगा विज द वेबसाइट, जो आपने विजिट किया, व्हाट न्यू फर्स्ट स्कूल, जो भी हो, या आप फेवरेट बुक डाल दीजिएगा, फेवरेट बुक जो भी आपकी पसंदीदा किताब हो, या सीटेट ही डाल दीजिएगा, जो आपकी बेहतर है, आपको आपका पेट नेम जो भी इसमें समझिएगा वो यहाँ पे उसको चयन कर लीजिएगा, क्योंकि कभी कभी आपको जरूरत पड़ेगी। फिर आपको यहाँ उसका जवाब देना होगा, फिर जो भी आपका आंसर होगा वो आप यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा, ताकि कभी कभी पासवर्ड भूल जाने कंडीशन में इसका प्रयोग किया जाता है, अन्यथा इसका प्रयोग नहीं होता। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पासवर्ड जो भी होगा आपका इंटर सिक्योरिटी पिन डालकर इसे सबमिट करेंगे। यहाँ पे जो ये दिया गया है ये सिक्योरिटी पिन जिसे कैचा कोड कहते हैं, यहाँ पे आप फिलअप करेंगे, फिर सबमिट कर देंगे। सबमिट करेंगे उसके बाद एक विंडोज आपके सामने खुलकर आएगा, उस विंडोज में आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। फिर हम और आगे क्रम में बढ़ते हैं कि अब आगे हमें क्या करना है। तो आगे क्रम में देखते रह, देखिए आप आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखिए मैंने एक डेमो फॉर्म फिलअप किया था, तो फॉर्म फिलअप होने के बाद एप्लीकेशन नंबर मिल गया। तो एप्लीकेशन नंबर मिलने के बाद मैंने रजिस्ट्रेशन किया हुआ था, क्योंकि आपका वो वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैंने पूरा नाम वगैरह ना भरा, डायरेक्ट मैं आ गया सेकंड पेज पे, ताकि मैं सेकंड पेज पे जल्दी पहुंच सकूं। तो फिर आगे हम आके देखते हैं, तो मैंने रजिस्ट्रेशन कर लिया था, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया, यह विंडोज आपके सामने खुलकर आएगा। ठीक है, तो ये विंडोज़ देख लीजिएगा क्या किया आपने, रजिस्ट्रेशन मैंने किया, और रजिस्ट्रेशन करने के बाद यहाँ पे आप देखिएगा यहाँ पे कंप्लीट हो गया, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया, और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर भी हमें प्राप्त हो गया। देखिए यहाँ पे भी वही रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे शो कर रहा है। ठीक है जी, तो आगे आते हैं हम लोग, देखते हैं। अब हमें सेकंड स्टेज जाना होगा एप्लीकेशन फॉर्म, जहाँ पे सबसे ज़्यादा समस्या है हमको और आपको दोनों लोग को हो रही है। <clears throat> तो इसके लिए हम आएंगे कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर हमने क्लिक किया, तो कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म देखिए एक विंडोज इस तरह से खुलकर आपके सामने आएगा। तो इस विंडोज में देखिए थोड़ा जूम कर देते हैं। यहाँ पे देखिए जैसे मैंने डाला हो Durgesh sir, date of birth, male, ये चीज़ आपके सामने पहले से ही भरी हुई आएंगी। अब आते हैं कैटेगरी का चयन करना है। कैटेगरी जैसे जनरल है तो हमने जनरल सेलेक्ट किया। फिर आगे बढ़ते हैं, पर्सनल विथ पर्सन विद डिसेबिलिटी, यदि आप पीएच हैं, विकलांग है अथवा नहीं, अगर नहीं है तो नो। आगे बढ़ते हैं नेशनल, अब भाई वो तो राष्ट्रीयता भारतीय है। फिर लैंग्वेज, इसे फर्स्ट लैंग्वेज अगर आपने हिंदी चयन किया, मैंने इसे हिंदी चयन कर लिया, तो फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी करते हैं। फिर सेकंड संस्कृत, बीस लैंग्वेज में से कोई एक भी आप चयन कर, देखिए इसमें बीस लैंग्वेज है, इस बीस लैंग्वेज में से, भाषा में से कोई एक लैंग्वेज का चयन करेंगे। जैसे हमने हिंदी किया तो हिंदी भी क्लिक कर लिया। सेकंड लैंग्वेज भी इन बीच में से कोई एक करना होगा। हाँ, बहुत सारे लोगों ने पूछा कि क्या सर मेरी फर्स्ट और सेकंड लैंग्वेज क्या दोनों हिंदी हो सकती है? जी नहीं, दोनों लैंग्वेज सेम नहीं हो सकती। अगर आप लैंग्वेज फर्स्ट अगर हिंदी चयन करते हैं तो हिंदी इक्यानवे से, वो तो मैं बाद में बताऊंगा कैसे सॉल्व करने हैं, मतलब जब आपको बुकलेट मिलेगी तो कैसे आपको करना है। तो इस सेकंड मैंने इसे इंग्लिश चयन करा तो मैंने इंग्लिश किया। वैसे संस्कृत कुछ लोग के लिए संस्कृत ज़्यादा बेहतर पड़ती है जिन्होंने, जिनकी इंग्लिश वीक है, कि दोनों पैसे जाते हैं तो संस्कृत क्या हिंदी जैसा प्रतीत होता है। तो अगर आप चाहें तो संस्कृत भी ले सकते हैं, वो आपके विवेक के ऊपर है, मैं इसके लिए नहीं कह सकता आप इंग्लिश लेंगे संस्कृत लेंगे। तो हम जैसे मैंने इंग्लिश को इसमें बीच में से कोई एक लेना है तो मैंने इंग्लिश को चयन कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, अच्छा नॉट एम्प्लॉयड। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगर अच्छा यहाँ पे भी देखिए क्या क्या है, एम्प्लॉयड अदर देन टीचर, यदि आप अध्यापक है तो ये, एम्प्लॉयड है अगर एक टीचर है तो ये, उसके अलावा है तो ये, नॉट एम्प्लॉयड है तो नॉट एम्प्लॉयड, ओके हो गया। फिर आते हैं यहाँ पे देखिए अप्लाई फॉर, अप्लाई फॉर में आएंगे तो किसके लिए है, आप पेपर फर्स्ट के लिए कर रहे हैं वन टू फाइव, या पेपर सेकंड के लिए क्लास सिक्स टू एट, या अदर। तो मेरे हिसाब से आप बहुत करेंगे, और वैसे आपकी इच्छा आप फर्स्ट पेपर भी कर सकते हैं, सेकंड भी कर सकते हैं, क्योंकि ये सात साल के लिए वैलिड होता है और सात साल के बीच सात साल के लिए वैलिड होता है। तो जब भी क्वालिफाई करेंगे तो सात, और एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि दोनों देंगे, ऐसे ही बाल विकास पढ़ना ही पढ़ना है आपको, और हिंदी लैंग्वेज पढ़नी है। हाँ, साठ क्वेश्चन जो हो जाता है, जो बायो ग्रुप, जो साइंस ग्रुप के हैं उनको मैथमेटिक्स और साइंस, और जो सोशल ग्रुप के होंगे उनको आर्ट पढ़ना होगा, सिक्सटी क्वेश्चन आते हैं। तो इसी रेस में आप दोनों पास हो जाएंगे, क्योंकि एक पढ़ ही रहे हैं, तो साथ ही साथ अगर दोनों कर लेंगे तो आपके लिए दी बेस्ट होगा। क्योंकि मेरी जानते हैं आप ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, E-Learning With Durgesh से, स्मार्ट कोचिंग क्लासेस के नाम से, और आप टेलीग्राम पे भी सर्च करिएगा durgesh sir, बिना स्पेस दिए से, बिना स्पेस दिए एक ही में durgesh sir सर्च करेंगे तो E-Learning With Durgesh आएगा, वहाँ भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमें फेसबुक पे भी E-Learning With Durgesh ज्वाइन कर सकते हैं। और C TET, TET, UPTET, super TET मेरे ऑनलाइन क्लासेज हैं, उपलब्ध हैं। और उसके साथ साथ आप सभी को आगे बढ़ते हैं हम लोग, ऑनलाइन क्लास नोट्स वगैरह उपलब्ध हैं। फिर हम क्या करते हैं, बहुत कर दिया। फिर मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन फॉर, ठीक है, one two five, one two five के लिए मिनिमम क्या है, इसके लिए देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, यहाँ सबसे ज़्यादा लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो देखिए इसके लिए क्या करें, इस पर हमने क्लिक किया तो लैंग्वेज यहाँ पाँच तो सिलेक्ट करने के लिए आया, लेकिन उसके पहले क्या करेंगे, यहाँ सेलेक्ट करने से पहले इस पर क्लिक करके यहाँ पे एक क्वेश्चन का एक देखिए ये आया है, इसको पढ़ना ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारे लिए और आपके लिए भी। देखिए इसको जूम करके हम पढ़ लेते हैं। इसमें जो दिया है देखिए senior secondary for equipment with mark, देखिए यह diploma and education, senior secondary are equipment with least fifty percent mark and pass appearing in final two year diploma in elementary education we what देखिए ये देखिए, अगर आप देखिए यह अगर आप बीटीसी करें, देखिए ध्यान देखिएगा अभी आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको फर्स्ट चूज करना है कि सेकंड चूज करना है। इसमें दिया senior second year or its equivalent with the least fifty percent mark, passed या अपेयरिंग हो in final year, two year diploma in elementary education by the whatever name, किसी नाम से हो, ये एक हो गया कॉन्सेप्ट। आगे देख ले, पहले पूरा पढ़ लेते हैं फिर हम समझने का प्रयास करते हैं क्या क्या चीज़ें हैं ये। फिर सेकंड पे आते हैं, सेकंड पे आपको मिलेगा, देखिए सेकंड क्या क्या चीज़ है, सीनियर सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी या या equivalent with forty five percent least mark. देखिए ये है two year diploma in elementary education whatever name according with the NCT regulation normal of positive education दो टू थाउजेंड ट्वेल्व, ये हो गया आपका। देखिए ये ये तो आपके काम का नहीं है, फिर भी हम लोग भाई पढ़ना है तो देखना पड़ेगा सभी को। फिर थर्ड नंबर पहुँचते हैं। थर्ड नंबर क्या है, देखिए थर्ड नंबर जो आपके लिए है वो ये है सीनियर सेकेंडरी आप फिफ्टी परसेंट मार्क, अच्छा बी एल एड, ये आपका यहाँ आपके यहाँ तो नहीं चलता यूपी में, जिस स्थान पे ये चलता हो बी एल एड वहाँ के लिए बी एल एड भर सकते हैं आप। फिर आता है सीनियर सेकेंडरी आप equivalent with the least fifty percent mark passed appearing in final two year diploma in education education, ये है स्पेशल एजुकेशन। ये देखिए चार नंबर है। फिर आगे आते हैं, ये जो फाइव नंबर आपके सामने दिख रहा है, देखिए ये जो बी एड धारी है वो फाइव नंबर कॉलम भरेंगे। Graduation with the at least fifty percent mark and bachelor of education B Ed who has accurate qualification of bachelor education from any NCT recognised institute shall be consider. देखिए ये ये जो है एक से फाइव के लिए जो बी एड जो भी सम्मिलित किया गया एनसीटी ने पीछे जून 2018 में, उसी के आधार पर जो बी एड धारी हैं वह इस विकल्प चयन करेंगे प्राइमरी के लिए, और जो अभ्यर्थी बीटीसी या डीएलएड। देखिए अब देख हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि अगर आप बीटीसी हैं, देखिए देखिए ज़्यादा समस्या होती है बीटीसी अभ्यर्थियों को, तो मैं उनको बता दूं कि यहाँ पे देखिएगा आप सभी साथी जो बीटीसी के हैं उसमें आपको नंबर एक सेलेक्ट करना है, क्योंकि देखिए सीनियर सेकेंडरी आप equivalent with least fifty percent mark. उसके बाद क्या दिया है, पास या अपेयरिंग, आप पास हो या अपेयरिंग हो, दो year diploma elementary education by whatever name आप नो, हो सकता है कहीं बीएड के नाम से, डीएलएड के नाम से जानते हैं, कहीं बीटीसी के नाम से जानते हैं, किसी भी नेम से जानते हो, यहाँ कोई समस्या नहीं है। बाद में यहाँ से कोई दिक्कत नहीं थी, बाद में जाके लगभग एक ही हो जाते हैं सब, क्योंकि डिप्लोमा में जी। उसके बाद हम आगे देखते हैं और सेम उसी तरह से मिलता जुलता है। यहाँ पे देखिए जैसे आपका है ये फोर्थ नंबर ऑप्शन, तो फोर्थ नंबर में देखिए एक यहाँ पे स्पेशल एजुकेशन की बात की स्टार लगा के, इसलिए जो डीएलएड या बीटीसी अभ्यर्थी हैं वो नंबर एक का चयन करेंगे। देखिए यहाँ यहाँ पे जो मार्क्स एक है, और बीएड के जो अभ्यर्थी हैं वो नंबर पाँच का चयन करेंगे, एक से लेके पाँच तक के लिए हो गया। तो हम यहाँ पे आते हैं, क्लिक किया, देखिए यहाँ पे वापस आया हम, यहाँ पे क्लिक किया, अगर हम ब्रिटिश हैं तो एक नंबर मैंने क्लिक कर दिया। और फिर आते हैं सेकंड सिक्स टू एट पे, यहाँ पे देखिए एक से लेके सात तक ऑप्शन दिया है। यहाँ पे भी हम इसको यहाँ पे आते हैं, इसके द्वारा देखिए यहाँ पे हम जूम करके पढ़ने का प्रयास करते हैं ताकि आपको भी। फर्स्ट पे है graduation and pass are appearing final of two year diploma elementary education by whatever. देखिए यहाँ पे भी होगा graduation and pass appearing in final year diploma in elementary education by whatever name, ये हो गया। फिर ग्रेजुएशन विथ लीस्ट फिफ्टी, देखिए ये हो गया सेकंड, ये देखिए ये बीएड के लिए हो गया graduation at fifty percent mark pass appearing, लेकिन यह है आपके अगर एक ईयर आपने बीएड किया है तो। आगे आते हैं, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बीएड है लेकिन ये भी एक ईयर का है। यहाँ पे आते हैं, ये फोर ईयर है जो इंटर के बाद होता है। देखिए यहाँ पे चार नंबर कॉलम पे यहाँ फोर ईयर है, ये इंटर के बाद होना है। फिर आगे आते हैं पाँच नंबर पे आते हैं, तो पाँच नंबर पे भी ये देखिए ये भी सीनियर सेकेंडरी का है। सिक्स नंबर पे आते हैं graduation with at fifty percent mark at past appearing one year, देखिए ये वन ईयर की भी बात करते हैं यहाँ। अब सेवन पे अगर हम आते हैं, सेवन पे any candidate having qualified B Ed programme, देखिए यहाँ पे एनसीटी की एलिजिबल अगर है कोई तो इन टेट CTET के लिए एलिजिबल है आप। मोरओवर एज पर द अच्छा गाइडलाइन ग्यारह दो हज़ार ग्यारह के बाद जो गाइडलाइन आई थी उसी गाइडलाइन का आधार, तो अगर आप बीएड हैं तो बीएड अभ्यर्थी के लिए आपको ये कॉलम नंबर सेवन सेवन का चयन करना है, ये सेवन नंबर का आपको, ठीक है। और यदि अगर आप आ, आ, जैसे कि आप ब्रिटिशी या डीएलएड हैं तो उसके लिए आपको या graduation and pass of appearing in final year, आप two year diploma elementary education by whatever name, तो आप ब्रिटिशी हैं तो आपको एक नंबर का चयन करना होगा। यदि बीएड हैं टू इयर्स ही हैं तो सात नंबर का, अन्यथा इसमें कोई भी जो आपका हो वो आप भर सकते हैं। एक बार आप पूरे ध्यान से भर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ, जो पिछला फॉर्म भरा गया था उसके आधार पर मैं आपको ये बता रहा हूँ, ठीक है। फिर भी आप अपने से भी संतुष्ट हो जाइएगा, नहीं अन्यथा कल कहिएगा सर आपने ही तो कहा था। तो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो इस क्रम में हम आगे आए तो यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ पे हमने जो सिलेक्ट किया वो यहाँ पे भी मैंने एक ही किया। फिर आगे आते हैं subject referred of second paper. Second paper के लिए अगर आप साइंस ग्रुप से हैं, साइंस ग्रुप में कहने का मतलब आप चाहे आप बायो ग्रुप से हो, हमने सेलेक्ट किया, सॉरी सेलेक्ट किया, तो अगर आप बायो ग्रुप से हैं तो भी साइंस मैथमेटिक्स आपको लेना होगा। यदि आप मैथ ग्रुप से हैं तो भी आपको लेना होगा। माने अगर आप बीएससी हैं तो ये लेना होगा। यदि आप आर्ट्स से हैं तो सोशल वर्क में आपको सोशल लेना होगा। जैसे हम सोशल है, सोशल मैंने क्लिक किया। फिर qualification diploma education, degree in education, तो बीटीसी है तो डिप्लोमा होता है, तो हमने डिप्लोमा सेलेक्ट किया। फिर आगे बढ़ते हैं, सेंटर लेना, सेंटर फर्स्ट सेकंड थर्ड, जो फर्स्ट पे ही अधिकतर मिलता है, फर्स्ट इलाहाबाद, सेकंड वाराणसी, जो भी आपको चयन करना है आप अपने यहाँ अपने आधार पर ले सकते हैं। फिर आगे आते हैं पेपर का मीडियम, कौन सा मीडियम चाहिए आपको, हिंदी चाहिए हमने हिंदी क्लिक सेलेक्ट किया, फिर आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं यहाँ पे देखिए एजुकेशन डिटेल्स आ गया, ये देखिए यहाँ पे एजुकेशन डिटेल्स, फिर डिप्लोमा एजुकेशन यहाँ पे आते हैं, हमने सेलेक्ट किया। पास्ट है अपेयरिंग, पास्ट है पास अपेयरिंग, अगर पास्ट है तो पास्ट पे क्लिक किया, सेलेक्ट क्या एजुकेशन एलिमेंट्री एजुकेशन एक्सेट्रा ओके किया। अब यहाँ आते हैं नेम। अब सबसे ज़्यादा समस्या लोगों को यहाँ पे हो रही है कि यहाँ पे कौन सा भरा जाए। जी जी अच्छी बात है, सबको समस्या हो रही है। अगर आप मोबाइल से भर रहे हैं तो यहाँ समस्या होगी, लेकिन अगर आप लैपटॉप से भर रहे हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करिएगा, क्लिक यहाँ पे, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आप जो भी टाइप करेंगे, जैसे आपने जौनपुर टाइप किया तो जौनपुर जितने इंस्टीट्यूट है आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मोबाइल पे ऐसा नहीं हो पा रहा है, लेकिन जैसे ही आप लैपटॉप पे होंगे, क्योंकि मैंने जस्ट लैपटॉप पे भी बनाया तो वहाँ पे सर्च ले रहा था, सर्च लीजिएगा, अगर आपका सर्च में आया तो उस पर क्लिक करिएगा। जैसे जौनपुर कुछ कॉलेज का नाम है और आगरा के भी हैं, तो जैसे अभी आगरा का भी एक लोगों ने भी कॉलेज का नाम बताया था, तो उनके उनका भी मैंने मैंने सर्च किया तो उनका कॉलेज तो नहीं मिला। अगर उनका कॉलेज नहीं मिला तो आपको क्या करना है, अदर पे चयन करना है। जैसे कॉलेज का नाम मेरे पास आया था एस एस कॉलेज आगरा का, तो एस एस कॉलेज आगरा इसमें तो नहीं मिल पाया, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे आप, जैसे आपने यहाँ सेलेक्ट किया, मैंने डिप्लोमा में देखिए यहाँ मैंने पास सेलेक्ट किया, फिर कोर्स का नेम, फिर किया सेलेक्ट में। तो अगर आपको नहीं मिलता तो आप क्लिक करिएगा अदर पे, लास्ट में आइएगा, एकदम अदर होगा ऑप्शन लास्ट में। देखिए इसमें तो नहीं आ पा, हो पा रहा है, सिस्टम पे था, सिस्टम पे हो जाता है। लैपटॉप अगर पे अगर फॉर्म भरा रहे हैं तो आप लास्ट में एकदम अदर का ऑप्शन दिया है। अगर इसमें आपका नहीं मिल रहा है तो आप इसमें अदर कर देंगे, ठीक है। बोर्ड नेम में, बोर्ड नेम ध्यान दीजिएगा कि बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम में यहाँ पे आप जैसे कुछ डालेंगे तो सर्च होगा, क्योंकि आ, इसमें तो मैं आ, नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि लैपटॉप पे था, लैपटॉप पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो नहीं हो पाई। वहाँ पे वो जैसे टाइप करेंगे, जैसे यहाँ पे सेलेक्ट के लिए आया तो यहाँ पे जो सेलेक्ट यहाँ दिख रहा है ना आपको, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आप जब टाइप करेंगे अपने आप टाइप होगा। टाइप करेंगे, जैसे आपने आगरा टाइप किया, आगरा का जितने सेंट्रल लिस्ट आ जाएंगे। जौनपुर किया, जौनपुर आ जाएगा। जैसे मेरा जौनपुर है, कोचिंग भी स्मार्ट कोचिंग क्लासेज आप जानते ही होंगे, जौनपुर में ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों चलती है, हमारे यहाँ नोट्स भी उपलब्ध हैं सीटेट की भी, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगर आपको यहाँ नहीं मिलता तो लास्ट में एकदम कंप्यूटर का जो माउस है उसके सर्कल से खींच के ले जाइएगा नीचे, आप नीचे ले जाइएगा तो अदर होगा, तो अदर कर दीजिएगा। अदर करने के बाद कोई समस्या आपके लिए नहीं होगी। फिर हम जैसे आगे बढ़ते हैं, आगे हमने देखा तो जिस ईयर आप पास हुए वो ईयर लिखेंगे, अपेयरिंग होगा 2019 डायरेक्ट ले लेगा। तो जैसे 2018 में 2018 में किया। रिजल्ट मोड, रिजल्ट क्या है, परसेंटेज किस पे परसेंटेज है तो परसेंटेज बताइएगा। डिटेल नहीं है इंस्टीट्यूट का पिन कोड, जैसे मेरे यहाँ का डायट का जौनपुर डायट का है triple two double zero, sorry triple two double zero one, तो हमने triple two double zero one डाल दिया, ठीक। वन टू जो भी हो, टू भी है वन भी है, दोनों है, तो triple zero triple two double zero जो भी पिन कोड होगा वो आपने क्लिक किया। उसके बाद देखिए क्या होगा, आ, उसके बाद देखिए ये आप क्लिक होने के बाद फिर आप यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डालेंगे, आप सबमिट कर देंगे। इस प्रकार आपका फॉर्म पूरा सबमिट हो जाएगा। तो एक बार मैं आपको यहाँ बता दूं, यहाँ पे आप प्रयास करिएगा बोथ पेपर करने का, तो बोथ पेपर के बाद यहाँ बी टी सी अगर है तो दोनों में एक एक भर देना आपको, अन्यथा बी एड तो मैंने आपको जैसा बताया, डिप्लोमा अपना सेंटर चूज़ करना है। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जहाँ पे समस्या सबको ज़्यादा हो रही बोर्ड और यूनिवर्सिटी नेम में, तो बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम में ऊपर सर्च लेगा। जैसे आप सिस्टम पे फॉर्म भरेंगे, जैसे मैं मोजिला पे भर रहा था, तो मोजिला पे तो वहाँ पे वो सर्च ले रहा था ऑप्शन, तो जो भी जनपद है जो भी चीज़ डालेंगे, जैसे अपने कॉलेज का नाम डाला आपने तो भी सर्च ले लेगा। तो अब देख लीजिएगा, अगर आपके कॉलेज का नाम मिलेगा तो क्लिक करिएगा, नहीं मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं, सबसे लास्ट ऑप्शन जो है वो अदर का है, O T H E R other दिया है, उस पर क्लिक कर देंगे, कोई समस्या नहीं होगी। और हमारे ऑनलाइन क्लासेस प्रारंभ है, अगर आप जुड़ना चाहते हैं जुड़ सकते हैं। Six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप कर दीजिएगा, ज्वाइन सीटेट लिख के। और सीटेट की क्लासेस मेरा उपलब्ध है, सीटेट के नोट्स भी हमारे यहाँ उपलब्ध है, तो आप सभी चीज़ें आपको प्राप्त हो जाएंगी। अगर आप चाहते हैं जुड़ना तो आपका मोस्ट वेलकम है, और नहीं भी चाहते कोई बात नहीं। मेरे यहाँ Telegram पे इंस्टॉल करेगा, Telegram में सर्च करेगा durgesh sir बिना स्पेस दिए, और E-Learning With Durgesh ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ भी आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगी। फेसबुक पे भी E-Learning With Durgesh से भी आप हमें सर्च कर सकते हैं, पेज है, like👍🏻 करिएगा, वहाँ पे भी आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। और ये वीडियो आप सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी को फॉर्म भरने में कोई समस्या ना हो। और फॉर्म भरते समय आपको एक बार ऑप्शन आएगा कि एक बार आप सभी चीज़ों को मिला लें, क्योंकि करेक्शन का शायद संभवतः इस बार ऑप्शन नहीं मिलेगा, इसलिए नेम, डेट ऑफ बर्थ, पिता का नेम, माता का नाम, ये सब अच्छे से मिला लीजिएगा ताकि ये बाद में आपको समस्याओं का सामना ना करना पड़े। तो इस प्रकार मैंने आपको वीडियो बना के बताने का पूरा प्रयास किया। यदि फिर भी कोई समस्या आपको रहती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताइएगा, लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, सभी तक पहुंचा दीजिएगा ताकि सभी व्यक्तियों को इसका लाभ मिल सके। लाभ का मतलब किसी को फॉर्म भरने में कोई समस्या ना हो। अच्छा, परसेंटेज के लिए यहाँ पे देखिए ऑप्टेन मार्क, टोटल मार्क, ये परसेंटेज भरना है। ऑप्टेन मार्क मतलब जैसे ये तो आप जानते ही हैं आपको कितना प्राप्त हुआ, आ, तो ये सारी चीज़ें। ऑप्टेन मार्क तो पता ही होगा, टोटल मार्क कितना है, परसेंटेज आप कितना बना, इंस्टीट्यूट पिन कोड कितना है, ठीक। तो तो हम आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन फिर भी यदि कोई समस्या रह जाती है तो आप पूछ सकते हैं। पूछने के लिए आपको जरिए तो पता ही है कि कहाँ से पूछना है। आप पूछेंगे जो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा और उसका जवाब हम प्रयास करेंगे आपको देने का। और लेकिन हाँ, शेयर जरूर करिएगा। शेयर कर देंगे तो फिर क्या होगा कि कहीं ना कहीं उसका लाभ सबको मिल सकता है। का, लाभ का मतलब क्या है, बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो फॉर्म भरने को लेके काफ़ी परेशान थे कि सर फॉर्म कैसे भरा जाएगा, कैसे नहीं भरा जाएगा, और कुछ समस्या आ रही थी, तो मैंने कहा उसके लिए तो ये टोटल मार्क कितने में से आपको कितना मिला है, टोटल में से कितने में से कितना हमने मार्क पाया है, परसेंटेज क्या है भर दीजिएगा। और बस, और कुछ तो खास चीज़ें नहीं है फिलहाल। और उसके बाद अगला अगला चरण आएगा, आप इमेज अपलोड करेंगे, साइन फोटो, उसके बाद पेमेंट करेंगे, आपका सबमिट हो जाएगा, उसका प्रिंट निकाल के आप रख लीजिएगा। और उसके बाद सात जुलाई को आपका पेपर होगा। हम कुछ भविष्य की कामना करते हैं। यदि आप चाहते हैं तो मेरे ऑनलाइन क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं।